गोड मॉर्णिंग, All India Radio और आज सभा के अनलेसिस में आप सभों का स्वागत है। अगरसर हो रहा है, LS Member App ये बनाया गया है और बहुत सारे लोग जो ये कानुनी वाले जो है, जो परलेमेंटे बैठे हैं, जो भी कुश्चन पोस्टे हैं, वो डिजिटरी माद्य हम से पोस्ट है, 94% हो गया है। ये कच्छी नियूज आप कह सकते हो, चलते हैं, नेक्स्ट आ दूटी है, कि क्या दिया जाए, राइट टू एजुकेशन बच्चों को दिया जाए, तो ये रिस्पॉंसिलिटी एंड डूटी है, दा गॉर्मेंट आफ इंडिया, जो इसकूल बच्चे नहीं जाते हैं, उनकी डूटी है, इसको अब ध्यान रखेंगे, और उसको फंड के अंदर भी डाला गया, ये राइट टू फरीजुकेशन मतलब 86 अमेंडमेंट हुआ था, आपको याद होगा, अब देखो, रिस्पॉंसिलिटी क्या क्या होता है, तो रिस्पॉंसिलिटी क्या मतलब होता है, इस फैसिलिटी मैसिनरी इस नोट वरकिंग, अगर जो हमारी इस फैसिलिटी मैसिनरी है, जैसे स्कूल से रहे हैं, और सही से वरक नहीं कर रही है, तो इसका उप्योग कैसे किया जाए, अब देखो, यू हब तो प्रोवाइट इसकूल इन नेवर हुड, मतलब राइट टू एजुकेशन कहता है, स्टेट गोवर्मेंट को, कि आपके आसपास, जो भी सहर है, उसके आसपास, दो, चार किलिंटर, पांस किलिंटर के अरिया में स्कूल होने चाहिए, दूसरा प्रोवीजन फोर फटरफनिंग अन मैंन इन डाइटों सिस्टम, मतलब इसकूल सिस्टम, जो है so maintain होना चाहिए funding किस तरह का क्या होगा नहीं होगा तीसरी बात कहती है central government also has honest to able to help state government मतलब central government help करेगी किस को state government को honestly help करेगी because it's a matter of education चौथा point कहता है कि national curriculum framework बनना चाहिए पांचमा point कहता है responsibility जो होगी वो shares with local government यह दो चाहर point है आप यूज़ कर सकते हो जैसे पंचायती राज institution के माध्यम से इसको जोरने की बात कहीं जा रही है अब देखो यहाँ पर right to face education, compulsory and education दो चाहर बाते हैं यह signifies करता है the values of equality, social justice and democracy जो हमारे fundamental right में है, किस-किस की बात करता है values की बात करता है, तक ethical issues भी है क्या पढ़ाई जोरी नहीं है, हर बच्चों की पढ़ाई जोरी है, equality की बात नहीं करता है equality हमारा article 14 तो कहता है, यह विदी के समक्ष सब समान है social justice या social justice अगर society के हिसाब से न्याई नहीं मिले यह भी और democracy की तो बात होती ही है creation of a just human society एक अच्छी society बनाने की कलपना की जा रही है to be achieved only through the provision inclusive elementary education यह कैसे अच्छी society कैसे बनेगा inclusive elementary education की सहाईता से देखो इस तरह के बच्चे हैं, इन लोगों को भी तो जोरत है education की तो यह 2009 में 86th amendment से compulsory education act 2009 आगया 86th amendment से कब 2009 में इसको आप जोर धियान रखेंगा, fundamental right हो गया, देखो क्या क्या दिया जाएगा free compulsory education for कितने से कितने साल, 6 से 14 साल, 6 से 14 साल, यह आप ज़रूर धियान में रखेंगा यहाँ पे और एक बात, जो नया article जोरा गया, article 21A, capital A, article 21, capital A, यह जोरा गया तो जो enforced of a fundamental right है, यही है, introduced इन राजसभा, 15 दिसंबर 2008 को introduced किया गया था, date important बिलकुल नहीं है, मतलब यह PCS बेगरा के लिए हो सकता है, UPC के लिए बिलकुल नहीं, April 1, 2010 को जो है, इन एक्ट हुआ, इफेक्ट में आया, और इद्दा एक्ट गिवस एफेक्ट ऑन, it is 6th Constitutional Amendment Act, 2002, यह आप समझ रहे हो, वही बात जो बार बार हम कर रहे हैं, emphasize on inclusive, excessive, educational, national wide की बात करता है, 25% reservation of the weaker section section, मतलब 25% reservation भी है, weaker section जो बच्चे हैं, उनके लिए, entry of children from the weaker section, under weaker section का जो section बनाया गया है, section 12-1-C, इसको आप ध्यान रख सकते हो, answer के अंदर यूज़ करोगे, तो आपके आधे नमबर तो जोब बढ़ जाएंगे, mandate appointment of suitable teachers, इसमिक provision में ये भी बात कही जाती है, कि जो teacher का appointment हो, वो suitable teacher हो, knowledge वाले व्यक्ति हो, provides, punishment, punishment नहीं होना चाहिए, बच्चों का harassment नहीं होना चाहिए, discrimination नहीं होना चाहिए, मतलब article, 17 का भी violation नहीं होना चाहिए, ये इस तरह से चीजों को आप connect कर सकते हो, टेक्स्ट बुक, फ्री टेक्स्ट बुक, देखो, फ्री टेक्स्ट बुक की बात कही जा रही है, राइटिंग मेटरिजल्स की बात कही जा रही है, यूनिफॉर्म की बात कही जा रही है, implementation on center, state and local authorities, जो बात अभी अभी की है, हमने, no admission test, co-admission test नहीं होगा, interview for a child or parent, मतलब no, ऐसा कुछ नहीं होगा, जो private schools आजकल कर रहे हैं, अब देखो, establishment of a school management system, एक school management system भी बनाया जाएगा, और parents to send their school, the act exhorts करता है, कि parents जो हैं, सो अपने बच्चे को school तक भेजे, right to education, act amended in 2017, 12, 17, 19 में इसको amend किया गया, अब देखो, यहाँ पर एक और बात, subjuned, सर्व सिक्षा अभियान, राष्टिय माध्मिक सिक्षा, सर्व सिक्षा अभियान, and teacher education, subjuned किया गया है इसको, समगर सिक्षा, जो हम लोग कहते हैं, यहाँ पर state और यूटी की सहाईता सी, इसको आगे बढ़ाया गया, अब देखो, similarly, for teacher की यह duty है, कि वो punctual रहे school में, दूसरी duty क्या हो सकती है, must be regular रहे, तीसरी duty क्या हो सकती है, they must be complete slivers, उनका काम है, slivers को पूरा कराना, complete the curriculum, पूरिकुलम को पूरा कराना, और inform the parents, आपके बच्चे क्या कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, and inform the children, चिल्डन क्या कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, और क्या है इसके अंदर, कि developing, developing in the child, potential of the child, मतब चाइल्ड की potential क्या है, उनके ओपर काम करना, और next, the child may have good values, good values, ethical values, तो होना बहुत ही बच्चों में जहुरी है, physical and mental development होना चाहिए, अब यहाँ पर बात करें, तो helps to quality education, quality education भी तो जहुरत है, conducive learning environment, एक learning type का environment होना चाहिए, imperative, strengthening the social fabric of democracy, social fabric democracy होनी चाहिए, provision for equal opportunities, वही, equal opportunity सबको मिलना चाहिए, समान अफसर मिलना चाहिए सबको, article 39F जो हमारा किसका, DPSP का है, वो क्या कहता है, principle of state policy, यह भी right to education की बात करता है, और state government की duty है, equitable and access education देने की, वही, यह बात April 1 2010 को compulsory बना दिया गया, यहाँ पर एक बाते हैं, जो इसको आप यूज कर सकते हो, answer के या essay के line में, education is not about academic alone, academic salon के लिए सिर्फ education नहीं है, तो क्या है, यहाँ पर about overall growth, overall, education is about overall growth की बात करता है, और यह बात करता है, develop the abilities of the child, जो abilities है develop में, जैसे कोई चितकारी बहुत अच्छा करता है, artist बहुत अच्छा है, कोई musician बहुत अच्छा है, कोई art में बहुत अच्छा है, कोई playing में बहुत अच्छा है, तो उनको उस field के अनुसार उसको वहाँ तक विजा जाए, छे से चोदा साल, which is of elementary education, ये छे से चोदा साल का, देखो, fundamental right में, जो right to education है, 21A, किसकी बात करता है, छे से 14 साल की बात करता है, ये तो आप जरूर धियान रखना, और यहाँ पर protection of child right की भी बात करी जाती है, कि child के rights को protection करने की भी बात करी जाती है, हलाकि इसमें कुछ जैदे हैं नहीं, लेकिन national commission for child rights बनाया गया है, और इसके अंदर attainment of goal of universal elementary education, वही सेम बाते हैं, और सबसे बड़ी चीज, education works as a building block in a child, ये एक building block का का काम करता है, education, उनके, मतलब जैसे कोई मुर्ती नहीं होता है, जिस साचे में हम लोग ढालते हैं, उसी तरह से एक building block का का काम करता है, और attain equality elementary education की बात करता है, और यहाँ पर एक और बात करें, we must encourage our children, हम लोगों को, children को encourage करना चाहिए, ये सारी बातें इस आटकिन में कहीं जाती हैं, तो आज के discussion में इतना ही था, thank you, thank you. झालते हैं.